हेलो फ्रेंड्स, सुबह से लेकर रात के खाने तक में ऐसी चीज़ों का सेवन करना ज़रूरी होता है जो पोषक तत्वों से भरपूर हो। वैसे तो लोग अपनी अच्छी डाइट लेते ही हैं, लेकिन जब वे व्रत रखते हैं तो वो अपने खाने पर विशेष ध्यान नहीं देते और पूरे दिन भूखे पेट ही व्रत रखते हैं। नवरात्रि में और इसमें लोग पूरे 9 दिन के व्रत रखते हैं, लेकिन इस दौरान वे अन्न से दूरी बना लेते हैं, जो उनकी सेहत के लिए सही नहीं होता। अगर आप भी नवरात्रि व्रत रख रहे हैं तो आप व्रत के दौरान स्वादिष्ट और सेहत से भरपूर फलाहारी कच्चे केले की टिक्की खा सकते हैं, जिससे आपको कई जरूरी पोषक तत्व मिलेंगे और शरीर में एनर्जी बनी रहेगी। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में फलाहारी कच्चे केले की टिक्की का सेवन करने से शरीर को क्या फ़ायदे मिलते हैं और इसके साथ ही जानते हैं इसकी रेसिपी भी। कच्चे केले में होते हैं ढेर सारे पोषक तत्व। नवरात्रि में व्रत के दौरान आपको अपनी डाइट का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। ऐसे में आप कच्चे केले की टिक्की का सेवन कर सकते हैं, इससे सेहत को कई लाभ मिलते हैं। कच्चे केले की टिक्की खाने से आपको फाइबर और हेल्दी स्टार्च मिलेगा। इससे आपके पेट को फ़ायदा मिलता है व कब्ज आदि से भी राहत पहुंचता है। कच्चे केले की टिक्की का सेवन करने से आपको पेट भरा हुआ महसूस होता है और जल्दी भूख नहीं लगती। इसमें विटामिन बी सिक्स और विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए कच्चे केले की टिक्की खाने से आपके शरीर को एनर्जी मिलती है। इसके साथ ही यह आपके शरीर को रोगों से लड़ने के लिए मजबूत बनाता है। इसमें मौजूद पोटेशियम किडनी के लिए फ़ायदेमंद होता है और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने का भी काम करता है। कच्चे केले के फ़ायदे: भूख नियंत्रित करे, वजन घटाने में मददगार, पाचन क्षमता बढ़ाए, शुगर नियंत्रित करने में सहायक, दिल को रखे सेहतमंद, त्वचा और बालों के लिए फ़ायदेमंद। कच्चे केले की टिक्की बनाने के लिए ज़रूरी सामग्री: कच्चे केले चार, कॉर्नफ्लोर दो चम्मच, बारीक कटी हुई हरी मिर्च चार, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, काली मिर्च आधा चम्मच, नींबू का रस एक बड़ा चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, तिल आधा चम्मच, धनिया पाउडर आधा चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार और तेल या घी। केले की टिक्की कैसे बनाएं? सबसे पहले एक भगोने में पानी गर्म होने के लिए रखें। पानी गर्म होने के बाद इसमें कच्चे केले डालें। कच्चे केलों को मुलायम होने तक उबालें। ठंडा होने के बाद इनका छिलका निकाल दें।
अब एक बाउल में केले मैश कर लें। इसमें लाल मिर्च पाउडर, कॉर्नफ्लोर, नींबू का रस, धनिया पाउडर और गरम मसाला आदि डालकर ठीक से मिक्स करें। तैयार किए गए मिश्रण की छोटी-छोटी टिक्की बना लें। इसके बाद एक कढ़ाई में तेल या घी गर्म करें। इसमें टिक्की डालकर दोनों तरफ ब्राउन होने तक पकाएं। स्वादिष्ट टिक्की तैयार है। अब इन्हें बारीक कटी हुई धनिया पत्ती से सजाएं। कच्चे केले की टिक्की स्वादिष्ट होने के साथ ही सेहत के लिए भी बहुत लाभदायकारी है। इसका सेवन व्रत के दौरान करने से आपके शरीर में ऊर्जा बनी रहेगी। इसे बनाने के लिए सेंधा नमक उपयोग करें। अगर आप कुट्टू का आटा खाते हैं तो आप इसे कॉर्नफ्लोर की जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। आप कच्चे केले की टिक्की को व्रत के अलावा भी स्नैक्स टाइम पर चाय कॉफ़ी के साथ खा सकते हैं। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.